हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप फ़ोनपे ऐप में आप UPI pin change और रीसेट कैसे कर सकते हैं। अगर आप भी फ़ोनपे ऐप में UPI pin change और रीसेट करना चाहते हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप फ़ोनपे ऐप में UPI pin change reset कैसे कर सकते हैं। तो आप सभी को अपने फ़ोनपे ऐप को फ़ोनपे अकाउंट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं आपको इस तरह का इंटरफेस होगा। तो आपको एक से दो बार स्क्रॉल डाउन करना है इस तरीके से। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको सबसे टॉप में आपको एक प्रोफाइल देखने को मिल रही है। इस प्रोफाइल पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको एक से दो बार स्क्रॉल करना है। यहाँ देख सकते हैं आपको यहाँ देखने को मिलेगा बैंक अकाउंट्स, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का जो आपका बैंक अकाउंट है वो आपको यहाँ शो हो जाएगा और फोर डिजिट आपको यहाँ लास्ट के फोर डिजिट आपको शो हो जाएंगे बैंक अकाउंट के। तो then इस पर क्लिक करना है। इस क्लिक करने के बाद आपका जो एड्रेस है वो शो हो जाएगा। देन यहाँ आपको देखने को मिलेगा UPI pin, six digit UPI pin exit. तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ हमें देखने को मिलेगा रिसेट और चेंज। तो हमें अपना UPI pin सबसे पहले हमें रिसेट करना है, तो हमें रिसेट कर देता हूँ। देन उसके बाद हमें क्या करना होगा, हमें डेबिट एटीएम कार्ड और देन प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद हमें क्या करना होगा, यहाँ में last six digit of your card number, जो आपका जो एटीएम कार्ड है उसके आपको लास्ट सिक्स डिजिट यहाँ आपको मेंशन करने होंगे। देन उसके बाद जो जो भी सिक्स सिक्स उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ आपको एटीएम के मंथ और ईयर यहाँ आपको वैलिड जो है वैलिड अप टू कब से कब तक है और ईयर यहाँ आपको मेंशन करना होगा। और देन यहाँ आपको प्रोसीड देखने को मिल रहा है, प्रोसीड के बटन पे ये हाईलाइट हो जाएगा। जब आप मेंशन करेंगे तो ये जो है आपका जो है ये हाईलाइट हो जाएगा। तो ये मैंने ये ब्लर इसलिए कर रखा है, मैं आपको पर्सनल डिटेल शो नहीं करा सकता। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो है हाईलाइट हो चुका है। तो हमें क्या करना होगा, हमें अब प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जैसे मैं प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ दोस्तों आप देख सकते हैं enter six digit bank OTP, जो आपका जो मोबाइल नंबर जो रजिस्टर है बैंक अकाउंट में उस पर आपको सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा। ये ऑटोमेटिक भी मेंशन हो जाता है इस तरीके से देख सकते हैं। देन उसके बाद आपको राइट बटन पे क्लिक करना, enter six four digit ATM pin, जो आपका जो एटीएम पिन है वो आपको मेंशन करना होगा। जो एटीएम जो पिन है, जो आप आप एटीएम यूज करते हैं, जो एटीएम का जो आपने पिन बना रखा है, पासवर्ड बना रखा है, वो आपको यहाँ एटीएम पिन, यहाँ एटीएम का यहाँ पिन आपको टाइप कर लेना है। देन उसके बाद ये राइट बटन, राइट बटन पे क्लिक कर देना है, set six digit UPI pin. अब आपको यहाँ जो भी आपका सिक्स डिजिट UPI pin आप बनाना चाहते हैं वो आपको यहाँ टाइप कर देना है। जैसा ये ये वाला पिन बनाना है और राइट बटन पे फिर से क्लिक करना है। और देन इसके बाद आपको कंफर्म जो आपने पिन बनाया था फिर से आपको जो पिन आप बना रहे हैं फिर से वही आपको दोबारा से अगेन से टाइप कर देना है। तो यहाँ confirm six digit UPI pin, फिर राइट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं थोड़ा लोडिंग चल रहा है।
उसके बाद दोस्तों देखते हैं यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट, जो आपका जो यूपीआई पिन था वो सेट हो चुका है। अब बात करते हैं चेंज कैसे करना है। ये तो हमने रिसेट किया, चेंज कैसे करना है, चेंज पे हमें क्लिक करना है। चेंज पे क्लिक करने के बाद enter 6 digit old UPI pin. अब आपका जो भी ओल्ड यूपीआई पिन है वो आपको जो, जो आपने जो आपका पुराना जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ टाइप कर लेना है, जैसे मैंने अभी बनाया था जो राइट के बटन पे क्लिक करना है। अब six enter 6 digit new UPI pin, और आपको जो भी नया पासवर्ड बनाना है वो आप यहाँ 6 डिजिट का बना सकते हैं। देन फिर से आपको कंफर्म पे क्लिक करना है, जो आपका जो पासवर्ड है वो बन जाएगा। तो आप इस तरीके से यूपीआई पिन का चेंज पास, पा, यूपीआई पिन का पासवर्ड चेंज और रिसेट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें।